अगर अभी तक आपने बच्चे का दाखिला नहीं करवाया तो आप सभी पैरेंस के लिए गूड नीउस है मैं आपको बता दूँ की नर्सरी दाकली की तारीक बढ़ गई है जानिये कब तक हो सकेगा अड्मिशन अड्मिशन की डेट कब तक बढ़ा दी गई है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ और अदेकारियों ने क्या कहा है इसके बारे में यभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी तो प्लीज मेरे साथ वीडियो को लास तक देखिएगा और अगर आप मेरे चानल पर नहीं तो चानल के सब्सक्राइब करके आल पर क्लिक कर लिजेगा एड़ी सरकार ने प्रवेसिस्तर की कच्छाओं में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग एड़ीकारियों ने यह जानकारी दिये इससे आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की लोगों को बड़ी राहत मिलेगी 14 जून तक करा सकेंगे अब आप अपने बच्चे का एड़ीशन 14 जून तक करा सकेंगे सिच्चा विवाग के उपने देशक योगेश पाल सिंग ने कहा प्रवेसिस्तर की कच्छाओं में EWS और वंचित वर्ग यानि डीजी के तहट सफल बच्चों के दाखिला लेने की तिती बढ़ा कर 14 जून कर दी गई है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग EWS वंचित सम्मू यानि की डीजी और विशीज और सकता वाले बच्च यानि की CWSN सेड़ी के तहट सहर की नीजी स्कूलों में प्रवेश सिस्तर की कच्चाओं में दाखिला 31 मार्श से सुरू हुआ था 25 सीटे रहती है आरक्चित सिच्चा का अधिकार अधिनियम के प्रोधानों के अनुसार नीजी स्कूलों में प्रवेश सिस्तर की कच्चाओं यानि की नर्सरी, केजी या कच्चावन में 25 सीट EWS, DG और CWS, N सेड़ी के छात्रों के लिए अरक्षित है आपको बता दे कि EWS का लाव उन बच्चों को मिलता है जिनकी वार्षिक परिवारिक आए एक लाख रुपए से कम है डीजी सेड़ी में आपके अनुसूचित जाती, जन जाती, पिछड़ा वर्ग, अनाट, ट्रांजेंडर और हैचावी से संक्रमित बच्चे सामिल होते हैं बता दे कि इससे पहले दिल्ली सरकार ने प्रवे सिस्तर की कच्चाओं में दाखले के लिए आदेश दिया था इस संबन में सिच्चा निदे साले यानि कि D.O.E. के एक वर्ष्ट अधिकारी ने बताया था कुछ नीजी स्कूलों ने दावा किया है कि सेच्चिक सात्र 2021-22 में प्रवे सिस्तर की कच्चाओं यानि कि नर्सरी केजी और क्लास वन में उनकी घोसिस संक्या से अनुसार खाली सीट के तह दाखले नहीं हो तके हैं ऐसी नीजी स्कूलों में खाली रहे गई सीटों पर दाखले के लिए एक बार फिर से आवेदन अमंत्रित किया रहे हैं अगर आपने अभी तक अपने बच्चे का आवेदन नहीं कराया तो एक बार फिर से EWRDG का आवेदन अमंत्रित किया जागा थांक्यों फॉर वा